दतिया में हास्तिकलब दौरा मध्यपदेश अनलॉक होने पर छोला पपड़ी का आजन किया गया यह कारिकरम कोर्णा काल में सामाजी कारिकरने वालों के मेल मिलाप के लिए किया गया छोला पपड़ी हलकी और बहतरी इन डिशाय और प्रदेश के ग्रहमांती डॉक्टर नरुता मिश्रा की यह पसिंदीदा डिशाय प्रदेश के ग्रहमांती डॉक्टर नरुता मिश्रा इस खारिकरम में बता और मुख्यातिती के रूप में मौझूद रहे हाथ से कलब दौरा गीए गए इस आयोजन में सभी ने अपनी अपनी बात कहकर ठाहा के लगाए और बहतरें डिश छोला पापड़ी का आनंद लिया कारेक्रम को देखकर लगा जैसे वाकई अब आम आदमी की जिंदगी पट्री पर लोटने लगी है लेकिन इस समय अभी भी जरूरी है कि शोशल डिस्टेंसिंग और कोरोना नियमों का ख्याल रखें अगर जन्ता थोड़े दिन सजग रही तो वो दिन दूर नहीं जब हम फिर से खुलकर ठाहा के लगा सकेंगे फिर से जिंदगी पट्री पर आ जाएगी मानिय मंत्री जी ने दतिया में जो विकास कारे की है और मानिय मंत्री जी ने दतिया की जनता के दिलों में अपना इस्थान बनाया है और उसमें से एक हासे किलब भी है जिनोंने मानिय मंत्री जी के साथ मानिय मंत्री जी ने उनके भी दिलों में इस्थान बनाया है और मानिय मंत्री जी के सम्मान में हासे किलब हमेशा जो है लगभग लगभग साल में दो-तीन प्रोग्राम छोला पपड़ी के करते हैं और यहां पर महाराज रहते थे इस तालाव में पानी भरा रहता था इसमें जल बिहार किया करते थे यहां बैटकर यह जो बाराज दरी आप देख रहे हैं यहां संगीत सभा होती थी महाराज बैठते थे और तदिया के बड़े-बड़े संगीत कार अपने संगीत का प्रदर्थन करते थे इस कारण यह स्थान एक अति महत्यों पूर्ण स्थान है और यह हमेजा पिकनिक पक्दंडियों से सडकों तर गाउं से शहरों तर व्यापार से उद्ध्यों तर राजटीती से उठमीती था दखन न्यूज आपके हत्रें आप देख रहे हैं दखल्यू